हेलो गाइस, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम सीखने वाले हैं Movepic. Movepic एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें हम अपनी पिक्चर को एनिमेट कर सकते हैं, कहीं से भी उसे हिला सकते हैं, अपने बालों से, अपनी शर्ट से, अपने हाथों से, बैकग्राउंड से, जहाँ कहीं आप चाहें उसे हिला जला सकते हैं। तो जुड़े रहें इस क्लास के साथ और सीखते हैं Movepic. ये सबसे ऊपर सॉफ्टवेयर पड़ा हुआ है ये वाला, इस ऐप को हम ओपन करते हैं। तो ये इसका इंटरफेस है। यहाँ से हम कोई भी अपनी पिक्चर को ऐड करेंगे ऐड प्लस वाले मेन्यू को क्लिक करके। तो मैं आपको सारा इसका तरीका बताता हूँ, क्या इसका तरीका है, इसे यूज़ करने का क्या तरीका है। यहाँ से हम एक ये पिक्चर ले लेते हैं मॉडल की। तो जैसे ये इसमें इंपोर्ट होता है, मैं इसी क्लास में आप सबको बता दूंगा कि क्या तरीका है इसका। इसकी दो या तीन या चार या पांच क्लासें नहीं बनने वाली, इसी पहली क्लास में मैं आपको सब कुछ सिखा दूंगा, ठीक है। तो आप साथ साथ सीखते रहें। तो दोस्तों दे, देखें जैसे इसके हेयर उड़ रहे हैं हवा में। ज़रूरी ये नहीं कि इसी तरह की पिक्चर हो तो आप उसको ही एनिमेट कर सकते हैं। आप कोई भी जिस तरह की भी मर्ज़ी पिक्चर ले सकते हैं, सिंपल हो या बहुत फैशनेबल हो, वो आपकी मर्ज़ी है। अब यहाँ पर देखें एक पाथ की ऑप्शन है जहाँ पर ये हाईलाइट कलर मिला है हमें ऑरेंज, और साथ ही एक इसके एंकर पॉइंट है जिसे एंकर कहते हैं, ठीक है। आप इसे पिन भी कह सकते हैं। तो ये कोई पाथ या कोई पिन रिमूव करने के लिए ये उन्होंने ऑप्शन दी है रेज़र की, रिमूव टूल की, ठीक है। तो ये फ्रीज़ है, किसी चीज़ को आपने अपने इनके ना ब्रश के साथ उसे जमा देना है, आप उसके साथ ही इसके साथ भी काम कर सकते हैं, ये एंकर की जगह पर फ्रीज़ के साथ भी, ठीक है। ये अनफ्रीज़ के ऑप्शन है, ठीक है, और फ्रीज़ को रिमूव करना, ठीक है। अब मैं इनका आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ कि इनका क्या यूज़ है और कैसे ये आसानी के साथ एक पिक्चर को हम एनिमेट कर सकते हैं। तो आप इसके बाल देख रहे हैं, मैंने ये पिक्चर इसलिए सेलेक्ट किया क्योंकि आपको समझाने में मुझे आसानी हो सके। ये इसके अफेक्ट हैं, ये sky effect, water effect, camera effects, जो सबसे बड़ी इन्होंने बीच इसके ऑप्शन दी है कैमरा एफेक्ट्स की। और साथ इसके आप ये भी ऑप्शन दे सकते हैं डिस्पर्शन, डिस्पर्शन और स्टिकर टेक्स्ट। यहाँ पर फ़िल्टर मिलते हैं हमें, यहाँ पर कलर एडजस्ट की भी हमें ऑप्शन मिलती है। तो दोस्तों बिना अब बातें किए मैं आपको अभी काम करके दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ से हम सबसे पहले इसकी लगाएंगे पाथ के हमने को, कौन सी जगह मूव करनी है, इनकी किस जैसा जगह को हमने एनिमेट करना है और उसे किस रुख की तरफ एनिमेट में लाना है, ठीक है। अभी हम इसके बाल हवा में उड़ रहे हैं, हम ऊपर की तरफ यानी कि ऐसे इसको पाथ लगाएंगे। एक पाथ इस तरफ लगाई, एक पाथ ऐसे लगाई, एक ऐसे लगाई, एक ऐसे, एक ऐसे, एक ऐसे, जहाँ जहाँ इसके आपको इनके ज़्यादा बाल नज़र आ रहे हैं उस तरफ आप इसको पाथ लगा दें। अभी ये हमारी पाथ लग चुकी हैं, अभी हम इसे प्ले करके देखेंगे क्या रिज़ल्ट मिलता है हमें दिखने को।
ये देखें दोस्तों, उसके बाल जहाँ तक हमने पाथ लगाई थी वो भी काम कर रहे हैं। तो अब इसका फेस देखें, फेस पर ये अफेक्ट भी काम कर रहा है, तो ये जो कि बहुत ही बुरा लग रहा है। अब हमें इसे कैसे ठीक करना है, यही तरीका भी आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पर हम इस video को स्टॉप करते हैं, तो इस एंकर को लेते हैं, एंकर को लेंगे, थोड़ा सा पिक्चर को जूम करके यहाँ पर इसकी स्किन पर ऐसे लगा देंगे। जहाँ जहाँ ये पिन लग जाएगी वहाँ वहाँ से ये कभी नहीं हिलेगा। हमने इसके फेस पर लगा दिया, अभी इसकी ये इस सारी बॉडी पर भी एंकर पॉइंट लगा देते हैं। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। तो यहाँ ऊपर भी एक से दो तीन हम लगा देंगे। तो अभी इसे प्ले करके देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही मज़े की ये एक ऐप बनाई है Movepic वालों ने। <clears throat> और भी काफ़ी सारी आपको प्ले स्टोर से मिल जाएंगे, पर ये मुझे थोड़ी अच्छी लगी थी, ठीक है। इससे भी अच्छी अच्छी हैं, मैं ये नहीं कहता कि ये बस बहुत अच्छी है। तो इसके बाद आप इस पिक्चर पर गौर कर सकते हैं कि और कहाँ कोई मसला है, अगर आपको नज़र आता है तो आप उसे भी हल कर सकते हैं। मेरे ख्याल से बिल्कुल ओके हो चुका है। तो अभी हम इस पर अफेक्ट लगाएंगे। यहाँ पर हमें इसकी फ्रीज़ की ज़रूरत नहीं है, पर मैं फिर भी आपको थोड़ा सा फ्रीज़ भी इस्तेमाल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम इसे फ्रीज़ कर देते हैं। अब यहाँ से ये ज़रा सी भी ये पिक्चर नहीं हिलेगी, पिन लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप इसे प्ले करके देख सकते हैं। ये देखें, पिन का भी वही मतलब है और फ्रीज़ का भी यही है। फ्रीज़ का ज़रा थोड़ा ये हो जाता है कि ये एक <clears throat> brush के थ्रू काम करता है कि जो जगह पिन के थ्रू इनके खाली रहती है इसे वो खाली नहीं रखेगा, पूरा फिल कर देगा, ठीक है। तो अनफ्रीज़ यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं। ये देखें, अब इसकी स्पीड बढ़ गई है। तो मेरे ख्याल से थोड़ी बढ़ी हुई स्पीड अच्छी लग रही है। अभी हम इस पर अफेक्ट अप्लाई करेंगे। कौन सा अफेक्ट? ये वाला डिस्प्रेशन का अफेक्ट हम इस पर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी सारे उन्होंने प्रीसेट दिए हुए हैं, हम जो पहले वाला इसे क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब इसे हमने क्लिक कर दिया। अब ये एक हमें यहाँ पर देखें, अब आपको एक सर्कल नज़र आ रहा है, ठीक है। वो कह रहे हैं कि आपको जिस दिशा में से लेके चलना है आप उससे इस तरह मूव कर सकते हैं, ऐसे मूव करके जहाँ आप इसे लेके जाना चाहें लेके जा सकते हैं। तो हम चाहते हैं थोड़ा सा बस स्क्रीन पर आए, हम्म, यहाँ पर ठीक है। तो आपके सामने ये देखें अफेक्ट हमारे लग चुके हैं। अभी हम इसे ओके करेंगे। तो ओके करने के बाद अब हम थोड़ा सा पिक्चर में फ़िल्टर भी लगाएंगे। ये अब यहाँ पर ओवरले आ जाते हैं। ओवरले भी बहुत कमाल की चीज़ें हैं। ये देखें दोस्तों, यहाँ पर लाइट्स हैं, यहाँ पर ये फ्लावर आ गए हैं। अब ये मैंने कोई चीज़ इसकी डाउनलोड नहीं की, साथ साथ ये डाउनलोड भी हो रही हैं। बहुत से इसके अंदर आपको इफ़ेक्ट मिलेंगे, ठीक है। तो हम ये वाला लगाते हैं एक दफ़ा। ये देखें, ये भी चीज़ें हैं। अभी वो वाला डाउनलोड हो रहा है, ये डाउनलोड हो चुका है। कोई इसमें मसला नहीं है कि कोई चीज़ आपकी अप्लाई नहीं होगी, जो चाहें आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखें, बहुत ही प्यारा सीन बन चुका है दोस्तों। अभी हम चाहते हैं कि इस पर थोड़ी सी एडजस्ट भी कर दें। यहाँ हम एडजस्ट पर आते हैं, ब्राइटनेस हमारी बिल्कुल ओके है, थोड़ा सा कंट्रास्ट हम बढ़ाएंगे। उसके बाद हुई को थोड़ा सा हम छेड़ेंगे, थोड़ा सा मामूली सा, यहाँ तक सही है। इसकी सैचुरेशन अगर आपने बढ़ानी हो बढ़ा सकते हैं, कम करनी हो कम कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। हम हुई को पीछे कर देते हैं, अच्छा नहीं लग रहा। ये इसकी शार्पनेस है, ठीक है। एक्सपोजर इस लाइट बढ़ाने के लिए और कम करने के लिए, ठीक है। हम इसे ज़ीरो परसेंट ही पर रखेंगे। सॉरी, वो चार पे हो चुका है। तो ये देखें, ये इसका है <clears throat> विग्नेट। आप जितना चाहें इसे उतना ब्लैक में ला सकते हैं आउट साइडों को, और जितना चाहें कम कर सकते हैं। ये फेड ऑप्शन है, ये देखें, ये भी बहुत प्यारा इफेक्ट है इसके लिए। ये शेडो है, जहाँ पर शेडो है वहाँ से ये उसे रिमूव कर देगा। तो लिहाजा शेडो थोड़ा अच्छा लग रहा है। ये हाइलाइट्स हैं इनको कम करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर टेम्प आ जाता है, इसका तो आप सबको पता है कि ये करता है इसे ब्लू और येलो, ठीक है। अभी हम अफेक्ट की तरफ एक दफ़ा फिर जाएंगे, यहाँ पर कैमरे पर आएंगे। यहाँ पर हम कैमरे पे आए। अब ये हमारी पिक्चर पूरी की पूरी पिक्चर मूव भी होगी। एक जैसे हम कैमरा चलाते हैं कोई सीन दिखाने के लिए, जूम या आउट जूम करके। अभी हम इसको क्लिक करेंगे, ये थोड़ा सा टाइम, थोड़ा सा लोडिंग में टाइम लेगा अप्लाई होने में। बहुत ही मज़े का दोस्तों ये ऐप है, आप अपनी किसी भी पिक्चर को बहुत ही खूबसूरत अंदाज से तैयार कर सकते हैं। अब ये देखें, थोड़ी पिक्चर जूम भी हो रही है, पीछे की तरफ भी जा रही है। बहुत ही स्मूथ सा ये कैमरा इस्तेमाल हो रहा है इस पर। तो आप कस्टम भी कर सकते हैं, आप कस्टम भी मूव कर सकते हैं इसे जिस तरह का मर्ज़ी, ठीक है। अभी ये वाला इफेक्ट ओपन करते हैं। <clears throat> ये देखें, ये साथ साथ ऐसे कैमरा भी कम करें, पर ये सिंपल जो है ये बहुत अच्छा लगता है। हम सिंपल को रखेंगे, इसको आप तेज़ भी कर सकते हैं ऐसे। हम इसकी थोड़ी स्पीड बढ़ा के रखते हैं इसलिए ताकि आपको पता चल सके कि क्या अफेक्ट इस पर पड़ रहे हैं पिक्चर पर। अभी बहुत सारे और भी अफेक्ट हैं। ये स्काई के ऑप्शन आ, आ जाते हैं यहाँ पर। आप अगर कोई यहाँ पर कोई भी इस तरह का बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं, बैकग्राउंड कह रहा हूँ, कोई भी अफेक्ट देना चाहते हैं, ये देखें, ये देखिए। तो थैंक यू दोस्तों, अगर आपको ये video अच्छी लगी है इसको लाइक कीजिए, share कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.